हेलो स्टूडेंट्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हैं तो आप प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। अच्छा बच्चों, आज मैं लेके आया हूँ जो हमने कल जो हमने R.D.SHARMA का क्वेश्चन नंबर वन किया था, उसके हमारे पास में जो थे उसके आठ सब पार्ट थे। ठीक है, तो क्योंकि वीडियो बहुत बड़ी हो जाती तो इसलिए चार जो पार्ट थे वो हमने कल वाली वीडियो में आपको डाल दिए थे, बना दिए थे हमने। ठीक है, आज हम उसका सेकंड पार्ट लेके आए हैं, जो आज हम उसके जो बचे हुए जो चार पार्ट्स हैं क्वेश्चन के उन्हें सॉल्व करेंगे। तो देखिए हमारे पास जो क्वेश्चन है क्यू एक्स दिया हुआ है square root three square plus के टेन एक्स प्लस के सेवन एक्स। अच्छा, इंपॉर्टेंट टॉप पॉइंट्स जो हैं मैंने वो फिर से नोट कर दिए हैं, ये मैं आपको कल वैसे इससे पहले वाली वीडियो में मैं सारी चीज़ें आपको समझा चुका हूँ, पर फिर भी आप एक बार देख लीजिए। ठीक है, एक्स स्क्वायर है यहाँ पर, ये अल्फ़ा प्लस बीटा जो है हम इसे सम ऑफ ज़ीरोज़ भी बोलते हैं, सम ऑफ ज़ीरोज़ भी बोलते हैं। ठीक है, अच्छा ज़ीरोज़ की वैल्यू क्या होती है, जो भी हम फैक्टर करके जो भी हमारी एक्स या जो भी हमें वेरिएबल दे रखा है उसकी जो भी वैल्यू होती है वही दोनों वैल्यू क्या होती हैं, ज़ीरोज़ होते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होता है, अल्फ़ा प्लस बीटा सम कर देते हैं, यानी दोनों जो भी वैल्यू आएंगी फैक्टर करके उन्हें जोड़ देंगे। प्रोडक्ट के लिए क्या करेंगे, हम दोनों वैल्यू की मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, तो अब मैं वीडियो, हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन है square root three x square plus के टेन एक्स प्लस के सेवन अंडर रूट थ्री। तो हमें क्या करना है इसमें, वही करेंगे हम इसमें, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था, इस स्क्वायर रूट थ्री की इस स्क्वायर रूट थ्री में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये हमारे पास में क्या हो गया, ये हमारे पास हो गया सेवन अंडर रूट थ्री की अंडर रूट थ्री में मल्टीप्लाई करी तो क्या हो गया थ्री। तो यानी कि seven into three equal to twenty one. अब ट्वेंटी वन जो हम हमारे पास जो आया है इसे हमें इस तरीके से यूज़ करना है कि ऐड करने के बाद में क्या आया हमारा टेन आया। तो आइए हम उसे यूज़ करते हैं, थ्री एक्स स्क्वायर प्लस के, तो इस हम जो हमारे पास जो ट्वेंटी वन जो आया है उसका एलसीएम जो हम लेंगे तो क्या हो जाएगा सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन आ गया हमारा मल्टीप्लाई करके, और जो ऐड करने पे क्या आ रहा है seven plus three equal to ten आ गया, हमारा बीच वाला प्रोडक्ट बन गया, यानी कि हमारा एकदम जो हमने फैक्टर करे हैं वो ठीक है, सेवन प्लस के three x plus seven under root three. अब देखिए एक्स के हम अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो square root three square plus के सेवन एक्स प्लस के थ्री एक्स और प्लस के सेवन अंडर रूट थ्री, इन दोनों में से कॉमन ले लीजिए, थ्री हमारा कॉमन हो गया, square root three x plus seven, और यहाँ से जो हमारे पास आया हमने क्या ले लिया, यहाँ से, यहाँ से हम प्लस के अंडर रूट थ्री देखिए हम कॉमन ले सकते हैं। जब हम अंडर रूट थ्री यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर रह जाएगा अंडर रूट थ्री।
एक्स और प्लस के क्या रह जाएगा? सेवन। ये देखिए दोनों ये सेम आ गए, जब दोनों ब्रैकेट के अंदर सेम आ जाते हैं इसका मतलब हमारा फैक्टर एकदम सही हो रहा है। तो एक बार ब्रैकेट में हम लिख लेते हैं इसे और एक बार ब्रैकेट के बाहर जो है। अच्छा, फैक्टर समझ आ गया आपको। अब हमें क्या करना है, ये जो है हमारी ये दोनों वैल्यू जो हैं हम इन्हें ट्रांसफॉर्म कर देंगे अंडर, यानी इन हम इनका पक्षांतर कर देंगे। प्लस के सेवन इक्वल टू ज़ीरो। अब ये यहाँ से हो जाएगा square root three x equal to side change हो जाएगी minus seven and x equal to minus के seven upon square root three. ये हमारी पहली इसकी वैल्यू हो गई। ठीक है, अब हम इसे क्या करेंगे, अब दूसरे को भी इसी तरीके से सॉल्व कर लेते हैं। X plus square root three is equal to zero, x is equal to minus के स्क्वायर रूट थ्री। एक वैल्यू हमारी ये आ गई। अच्छा देखिए ये दोनों जो वैल्यू हैं यही होती हैं हमारे इसके जो ज़ीरोज़ की वैल्यू जो होती हैं, यानी हिंदी में हम इन्हें शून्यांक भी बोलते हैं। ठीक है, अच्छा ये वैल्यू, एक वैल्यू को हम अल्फा मान लेते हैं, एक वैल्यू को हम बीटा मान लेते हैं, जैसा कि हमारे क्वेश्चन में यहाँ पर दिया हुआ ना अल्फा बीटा। तो पहली वैल्यू एक हो गई और दूसरी वैल्यू बीटा की अंडर रूट थ्री हो गई। अब हम यहाँ से इन दोनों को वेरीफाई करेंगे। तो हम, हमें वेरिफिकेशन करने के लिए क्या करना है, इनका sum of zero, sum of zero यानी दोनों इन वैल्यूओं को, अल्फा की वैल्यू है माइनस की सेवन अंडर रूट थ्री और बीटा की वैल्यू हो गई हमारी माइनस की स्क्वायर रूट थ्री। तो आइए यहाँ पर हम इन्हें करते हैं सम ऑफ ज़ीरोज़ निकालेंगे। सम ऑफ ज़ीरो यानी दोनों को सम कर दिया, अल्फा क्या होना चाहिए माइनस के coefficient of x and coefficient of x square. तो अल्फा प्लस बीटा दोनों वैल्यू को जोड़ लीजिए, माइनस के seven upon under root three और प्लस के माइनस के अंडर रूट थ्री। अब देखिए ये यहाँ पर माइनस है, ये से माइनस बना देगा, तो ये हो जाएगा माइनस के seven under root three minus के अंडर रूट थ्री। अब इसके हम नीचे एक मान के इसका एलसीएम ले लेंगे, under root three upon minus के सेवन, और ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री के अंडर रूट थ्री में मल्टीप्लाई होगी थ्री हो जाएगा, तो यानी माइनस के थ्री, माइनस के सेवन और माइनस के थ्री is equal to हमारा गया माइनस के ten upon under root three. ठीक है, अब ये तो हो गया हमारी अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू, ये हमने कर लिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इन्हें वेरीफाई करने के लिए ये जो वैल्यू होती है माइनस के coefficient of x upon coefficient of x square, इसके भी बराबर में रख देंगे। तो हमारा जो x का कोफिशिएंट क्या था, हम इक्वेशन में देखते हैं, हमारा x का कोफिशिएंट है टेन, क्या है टेन माइनस में, और कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या है अंडर रूट थ्री।
वो भी कितना है? अंडर रूट थ्री तो देखिए ये दोनों वैल्यू हमारी बराबर हो गई। तो यानी जो हमारी जो ज़ीरोज़ की वैल्यू है वो बिल्कुल ठीक है। आइए अब हम करते हैं इसका नेक्स्ट पार्ट। नेक्स्ट पार्ट है हमारा जो हमें दिया हुआ है। नेक्स्ट पार्ट है हमारा क्वेश्चन का, कहाँ गया भाई, इसका पार्ट नंबर सिक्स, वो हमें दिया हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस के square root three plus one, ये ब्रैकेट में है, एक्स प्लस के अंडर रूट थ्री। इसे भी हम बिल्कुल इसी तरीके से सॉल्व करेंगे। पहले क्या करना है, हमें x के अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, साथ में इधर से माइनस की मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस के अंडर रूट थ्री एक्स, और माइनस की मल्टीप्लाई जब प्लस में हुई तो ये भी माइनस हो जाएगा, x की इधर से मल्टीप्लाई हो जाएगी x plus के अंडर रूट थ्री। ठीक है, अब क्या करना है हमें, इन दोनों में से कॉमन ले लीजिए x, x हमारा कॉमन आ गया, तो x common आने के बाद में भाई यहाँ पर रह गया x minus के अंडर रूट थ्री। अब देखिए यहाँ से क्या करेंगे, जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो हमें वन ले लेंगे कॉमन, और दोनों अगर यहाँ से हम खाली वन लेते हैं तो अंदर आएगा प्लस का, परंतु हमें यहाँ पर क्या चाहिए माइनस, तो हम इसमें माइनस का वन कॉमन लेंगे, तो हमारा अंदर ये जो है x minus under root three हो गया। अब देखिए ये दोनों कॉमन आ गए, x under root three और दूसरा हो गया x minus के वन। इन दोनों वैल्यूओं को ये हो गया हमारा x, ये इधर माइनस है दूसरी तरफ जाके प्लस हो जाएगा अंडर रूट थ्री, और ये दूसरी जो हमारी वैल्यू है जीरो की value x equal to plus one, ये भी माइनस है दूसरी तरफ जाएगी, इसका पक्षांतर हो जाएगा यानी ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, तो ये वैल्यू हमारी प्लस में चेंज हो जाएगी। अब हमें क्या करेंगे इसकी, अब हमें ये दोनों वैल्यू हमें पता चल गई, हम इस वाली वैल्यू को अल्फा मान सकते हैं और ये बीटा। ठीक है, अब हम इन्हें क्या करेंगे, एक बार alpha plus beta, alpha plus beta जो है यानी इन दोनों को हम ऐड कर लेंगे, हम ऐड कर लेते हैं अंडर रूट थ्री, अल्फा की वैल्यू जो फर्स्ट हमारी जीरोस वैल्यू है और दूसरी क्या है प्लस के वन, तो क्या आ गया under root three plus one. ठीक है, अब अल्फा प्लस इसकी जो होती है हमारी सम ऑफ जो जीरो होता है माइनस के बी अपॉन ए, यानी कि coefficient of x upon coefficient of x square, तो हम भी यही करते हैं, माइनस के कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है हमारे इसमें, कोफिशिएंट ऑफ एक्स है अंडर रूट, एक तो पहले से यहाँ पर माइनस है तो minus square root three plus one. अच्छा, upon coefficient of x square क्या है वन, तो देखिए माइनस की माइनस में मल्टीप्लाई हुई, क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा under root three plus one, और वन से डिवाइड करोगे वन ही आएगा। तो आप देखिए ये दोनों जो है हमारी वैल्यू ये भी दोनों बराबर आ गई हैं।
ठीक है, ये दोनों वैल्यू भी क्या है हमारी बराबर आ गई। अब हम इसे एक बार प्रोडक्ट के लिए सॉल्व कर लेते हैं। प्रोडक्ट क्या होता है, alpha into beta is equal to, अब थोड़ा सा मैं शॉर्ट में लेके चल रहा हूँ क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी। इससे पहले की जो वीडियो थी मैंने उनमें सम ऑफ ज़ीरोज़ और जो प्रोडक्ट ऑफ ज़ीरोज़ है उसे पूरा एकदम खुल के बताया हुआ है। अच्छा, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट टर्म, जो हमारी इक्वेशन है उसका कांस्टेंट टर्म है देखिए अंडर रूट थ्री, तो हम यहाँ पर रखेंगे अंडर रूट थ्री अपॉन क्या है कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, वो क्या है वन है, तो वैल्यू कितनी आ गई अंडर रूट थ्री। ये तो आ गई हमारी इससे। अच्छा, अल्फा और बीटा की दोनों की मल्टीप्लाई करके भी देख लीजिए आप, जब हम इसकी मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ जाएगा under root three into beta की वैल्यू क्या है वन, तो ये भी कितनी आ गई हमारी अंडर रूट थ्री। तो देखिए ये दोनों वैल्यू भी हमारी बराबर आ गई, हमारे ये क्वेश्चन जो है वेरीफाई हो गया। स्टूडेंट्स अब हम सॉल्व करेंगे इसका फर्स्ट क्वेश्चन का R.D.SHARMA के का सेवन्थ पार्ट है। हमें दिया हुआ है a x square plus one minus के एक्स ब्रैकेट में ए स्क्वायर प्लस वन। तो आप इसमें थोड़ा सा देख के थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं, बट कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है, बस थोड़ी सी ट्रिक आपको यूज़ करनी है। तो वो ट्रिक मैं आपको बताता हूँ। आपको क्या करना है, इसमें पहले अंदर इसकी मल्टीप्लाई कर लीजिए, ए एक्स स्क्वायर हो गया प्लस के वन, यहाँ से माइनस अंदर मल्टीप्लाई हुई ए एक्स स्क्वायर और सॉरी प्लस का जगह ये क्या हो गया माइनस, ये माइनस से माइनस बना देगा माइनस के एक्स। समझ आ गया। अंदर ए की मल्टीप्लाई हुई ए एक्स स्क्वायर प्लस के ए की, ए की वन में हुई तो ये भी ए हो जाएगा सॉरी, और माइनस के एक्स की हुई ए एक्स स्क्वायर और माइनस के प्लस में हुई माइनस के एक्स। मैं इसे दोबारा से नोट कर देता हूँ, आप कंफ्यूज ना हो। ए एक्स स्क्वायर प्लस के ए माइनस एक्स ए स्क्वायर और माइनस के एक्स आ गया है। अब हमें, अब हम क्या करेंगे, अब हम इसे थोड़े पैटर्न से नोट कर लेंगे। हमें क्या करना है, पहले हम इसे करेंगे ए एक्स स्क्वायर, इसके बाद में हम नोट कर लेंगे माइनस के एक्स ए स्क्वायर। ठीक है, अब क्या करेंगे हम, एक्स वाली चीज़ ये एक्स को नोट कर लिया और माइनस में सॉरी प्लस का ए कर लिया। अब देखिए जैसे कि हमारी जो इक्वेशन होती है पहले स्क्वायर की फॉर्म में होती है, फिर एक्स होता है, फिर हमारा कांस्टेंट टर्म होता है। तो हमने इसी फॉर्म में इसे नोट कर लिया। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों में से कॉमन लेंगे। तो देखिए देखिए स्टूडेंट्स ए एक्स इन दोनों में कॉमन आ रहा है, तो यहाँ से क्या बच गया, यहाँ से बच गया हमारा एक्स, यहाँ से हमें क्या बच गया ए, तो एक्स माइनस ए रह गया। अब यहाँ से क्या है, जब कुछ भी कॉमन नहीं है तो वन है, माइनस के वन कॉमन लेंगे तो अंदर के साइन जो है वो चेंज हो जाएंगे, एक्स माइनस ए। अब देखिए दोनों हमें मिल गए एक्स माइनस ए और यहाँ से मिल गया ए एक्स माइनस वन। तो देखिए इसे क्या करेंगे, एक्स इक्वल टू ये ट्रांसफॉर्म हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, और ये हो जाएगा a x is equal to one, x is equal to one upon a. एक वैल्यू हमारी ये हो गई और एक वैल्यू हमारी ये हो गई, यानी हम पहली को बोल दिया हमने ये अल्फ़ा की वैल्यू है और ये क्या हो गई हमारी बीटा की वैल्यू हो गई। अब हम इसे वेरीफाई कर लेते हैं। तो हमारा सम ऑफ ज़ीरो जो होता है, ये दोनों जैसा कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, ये वैल्यू जो होती है हमारी ज़ीरोज़ की वैल्यू होती है। सम ऑफ ज़ीरो यानी सम ऑफ ज़ीरो दोनों को जोड़ दिया, इक्वल टू क्या होता है माइनस के coefficient of x and coefficient of x square. Alpha और बीटा दोनों की वैल्यू को जोड़ लीजिए, ये दोनों बराबर आनी चाहिए तो ये वेरीफाई हो जाएगी। तो देखिए अल्फा की वैल्यू क्या है, ए है प्लस जैसा कि हमें दिया हुआ है, बीटा की वैल्यू क्या है वन अपॉन ए। पहले आइए मैं इसे सॉल्व करके मैं आपको दे देता हूँ। तो ये कितनी हो गई, हम इसका एलसीएम लेंगे, ए आ गया ए स्क्वायर प्लस वन, ये बन गया हमारा। आइए अब इसे सॉल्व कर देते हैं। माइनस कोफिशिएंट ऑफ एक्स क्या है, एक्स का कोफिशिएंट क्या है, हमारे पास में एक्स का जो कोफिशिएंट है वो है हमारा माइनस का वन। ठीक है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स हम निकालेंगे। कोफिशिएंट ऑफ एक्स में क्या है, आइए देखिए, कोफिशिएंट एक्स आ रहा है हमारा माइनस के ए स्क्वायर प्लस वन। इसमें से अगर हम इसे कॉम एक्स को कॉमन ले लेंगे तो हम पे क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर, ये प्लस हो जाएगा, प्लस के वन जो है हमारा, ये हमारे कोफिशिएंट की इसकी एक्स की वैल्यू हो जाएगी। तो मैं इसे करता हूँ माइनस के ए स्क्वायर प्लस वन और एक्स स्क्वायर का क्या है हमारा टर्म ए, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो हमें मिल जाएगा a square plus one upon a. ये देखिए दोनों वैल्यू ये हमारी जो है ये बराबर आ गई हैं। अब हम एक बार इसे प्रोडक्ट के लिए भी यूज़ कर लेते हैं। प्रोडक्ट के लिए alpha into beta equal to क्या हो जाएगा हमारा, इक्वल टू हो जाएगा हमारा जो फाइनल प्रोडक्ट, ये जो हमारी कांस्टेंट टर्म जो है, कांस्टेंट टर्म क्या है हमारी, पहले हम इन दोनों को अल्फा और बीटा की मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अल्फा की वैल्यू है हमारी ए और बीटा की क्या है वैल्यू, बीटा की वैल्यू है हमारी वन अपॉन ए। इससे कैंसिल करा, क्या बन गया ज़ीरो, कुछ भी नहीं बचा यहाँ से हमारा कुछ नहीं बचा, सॉरी हमें मिल गया यहाँ से वन। ठीक है, अब हमारी ये जो इक्वेशन जो है यहाँ पे भी हमारे पास क्या है, इसका जो कांस्टेंट वैल्यू है वो क्या है हमारी वन, तो हमारे इक्वल टू वन, ये भी दोनों वैल्यू जो है हमारी वेरीफाई हो जाएंगे। का last part question number eight जो है इसका part six x square plus के थ्री माइनस के सेवन एक्स। हम इसे थोड़ा पैटर्न से लिख लेंगे। देखो इक्वेशन का पैटर्न क्या होता है हमारा, पहले सबसे पहले स्क्वायर की फॉर्म आती है, उसके बाद में एक्स आता है और उसके बाद में आता है हमारा कांस्टेंट टर्म, तो हम इसे उसी फॉर्म में लिखेंगे।
सिक्स एक्स स्क्वायर तो ये माइनस के सेवन एक्स आगे आगे और बी पीछे चले गए। अब हमें क्या करना है, देखिए थ्री की मल्टीप्लाई हो रही है सिक्स में, थ्री सिक्स जा एट्टीन, एट्टीन को ऐसे यूज़ करना है कि सेवन आ जाए उसका एलसीएम लेके, तो सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस के क्या हो जाएगा नाइन, देखिए नाइन टू जा एट्टीन और nine minus two equal to seven आ रहा है ना हमारा यहाँ पे। इसी तरीके से हम इसे यूज़ करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस के अंदर मल्टीप्लाई हो जाएगी नाइन एक्स हो गया और इस माइनस की इसमें मल्टीप्लाई हुई तो ये क्या हो गया प्लस के टू एक्स माइनस के थ्री। अच्छा अब देखिए अब इन दोनों में से क्या कॉमन है, इन दोनों में से कॉमन आ गया हमारा three x. Three x common आने पे यहाँ से बचा टू एक्स और यहाँ से थ्री आ गया तो थ्री एक्स हमारा बाहर आ ही गया और यहाँ से प्लस का एक कॉमन ले लो, कुछ कॉमन नहीं है तो ये आ गया, ये दोनों कॉमन है तो हमारा फर्स्ट जीरो की वैल्यू क्या हो गई थ्री, ये और ये आ गया थ्री एक्स प्लस के वन। इन्हें ट्रांसफॉर्म कर देंगे two x minus three is equal to zero, two x is equal to plus के three, x is equal to three upon two, ये वैल्यू हो जाएगी। यहाँ से ये हो जाएगा three x is equal to minus one, x is equal to minus के वन अपॉन थ्री। फिर से हम इसे अल्फा प्लस बीटा में कर लेते हैं, ठीक है, इन्हें वेरीफाई करेंगे तो माइनस के जो है हमारी x की टर्म क्या है माइनस के सेवन अपॉन एक्स स्क्वायर की टर्म क्या है सिक्स, दोनों की मल्टीप्लाई हो जाएगी तो यानी सेवन अपॉन सिक्स आ जाएगा। अब हम एक बार दोनों को ऐड करके देख लेते हैं, तब क्या आ रहा है हमारा, ऐड करके हम चेक कर लेते हैं थ्री अपॉन टू और प्लस में क्या है माइनस के वन अपॉन थ्री, इन दोनों को भी कर लेते हैं। देखिए ये जो माइनस है इसे माइनस बना देगा तो ये हो जाएगा थ्री अपॉन टू माइनस के वन अपॉन थ्री। एलसीएम ले लीजिए, थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन, माइनस के टू वन जा two equal to seven upon six. देखिए यहाँ पर इसे ऐड करके अल्फा बीटा पे भी यही वैल्यू आ रही है और जो हम कांस्टेंट टर्म का जो हम फॉर्मूला पुट कर रहे हैं तब भी हमारी वैल्यू सेवन अपॉन सिक्स ही आ रही है। अब हम एक बार इसका लास्ट प्रोडक्ट और यूज़ कर लेते हैं। प्रोडक्ट के लिए अल्फा इंटू बीटा क्या होता है हमारा कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म क्या है हमारे यहाँ पर माइनस के three, constant term upon x square six ये है। अब एक बार दोनों की मल्टीप्लाई और करके देख लेते हैं। हमारा अल्फा की वैल्यू क्या है थ्री अपॉन टू, इसकी वैल्यू क्या है बीटा की वन अपॉन थ्री, थ्री से थ्री कैंसिल, तो क्या आ गया माइनस के वन अपॉन टू। और दोस्तों इसे भी करेंगे अगर हम थ्री से कौन कैंसिल करते हैं तो ये भी हो गया थ्री अपॉन टू, यानी माइनस के वन अपॉन टू और माइनस के वन अपॉन टू, हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इसी तरीके से अगर आप चाहते हैं कि और भी आपको क्वेश्चनों के सॉल्यूशन मिलते रहें तो आप हमारे यूट्यूब चैनल Vijay Awasthi को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।